नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप अपने बैंक अकाउंट से Paytm wallet के अंदर मनी ऐड कर रहे हैं और अगर आपको ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो add money to wallet pending, जो भी मैंने बैंक अकाउंट से पैसा Paytm wallet के अंदर ऐड किया है तो यहाँ पर मेरा Paytm wallet के अंदर पैसा ऐड भी नहीं हुआ और मेरे बैंक अकाउंट से पैसा भी कट गया। यहाँ पर आप अस्सी रुपये देख सकते हो जो कि मेरे बैंक अकाउंट से कट गया और मेरा बैंक अकाउंट से पैसा कटने का यहाँ पर मुझे मैसेज भी आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप Paytm में वॉलेट के अंदर मनी ऐड कर रहे हैं और अगर आपका जो पैसा बैंक अकाउंट से तो कट जा रहा है लेकिन आपके Paytm wallet के अंदर ऐड नहीं हो रहा है, तो उसको आपको कैसे, जो पेंडिंग दिखा रहा है उसको कैसे सक्सेसफुल करना है, और अगर ये सक्सेसफुल नहीं होता है तो आपको कैसे अपने बैंक अकाउंट में refund लेना है, और अगर आपका जो पेंडिंग दिखा रहा है वो फेल्ड हो गया है और फिर भी आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में नहीं मिला है तो आपको क्या करना होगा, और आपका जो पैसा है वो हंड्रेड परसेंट आपके बैंक अकाउंट में वापस refund हो जाएगा। तो आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। अगर आप भी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रहिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर बैक कर लेना है और फिर आपको यहाँ पर अपनी पासबुक में जाकर चेक करना है। अभी आप देख सकते हो कि Paytm wallet के अंदर मेरा अभी ज़ीरो रुपीज़ है, यानी मेरा अभी तक पैसा ऐड नहीं हुआ है। लेकिन चलिए यहाँ से मैं बैक करके आपको दिखा देता हूँ इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्यूशन करना है। चलिए यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल पिक्चर मिलेगा, आ, आपका प्रोफाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्वेंटी फोर इंटू हेल्प का, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपने रिसेंट ऑर्डर किया होगा, यहाँ पर fail payment add money to wallet, यहाँ पर फेलियर दिखा रहा है, लेकिन हमारा जो पैसा है वो कट गया हमारे बैंक से और लेकिन हमें वापस नहीं मिला। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट ट्वेंटी फोर इंटू हेल्प, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर बैंक और वॉलेट और पेमेंट का ऑप्शन दिया गया। यहाँ पर जो आपको एक मोबाइल नंबर दिया गया है, ये mobile number Paytm customer care का नंबर है। अगर आपको बैंक और वॉलेट या पेमेंट से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप इस मोबाइल नंबर को नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, इस नंबर को आप नोट कर लीजिएगा। इस नंबर पे आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है और इसी नंबर पे आपका जो पैसा डेबिट हो गया है वो आपको वापस refund कर देंगे। ठीक है, पहला मेथड तो ये, दूसरा यहाँ पर मैसेजेस, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर Paytm कस्टमर केयर से लाइव चैट भी कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से जो कॉल करने का जो ऑप्शन है वो ज़्यादा बेटर रहता है। अब आपके पास में दोनों ही ऑप्शन है, अगर आप चैट के माध्यम से वापस अपनी क्वेरी सॉल्व करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, और अगर आप वहाँ से अपनी प्रॉब्लम सॉल्यूशन करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। वैसे ये ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में refund हो जाएगा। अगर मैक्सिमम तुरंत ही refund हो जाता है, थोड़ी देर बाद आप चेक कर लीजिएगा, और अगर नहीं होता तो मैक्सिमम थ्री से फाइव वर्किंग डेज का टाइम लगता है, उसके अंदर अंदर आपका पैसा refund हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं।